So turn out the lights and let's make a deal to just enjoy it. I'm not thinking about forever. I won't care if we don't end up together. Let's get high tonight, cause fuck how we feel, yeah. But for now, I won't give it up.
Hey guys, क्या आप लोगों को भी लगता है भाई GTA 5 में स्कॉर्पियो, थार, रोल्स रॉयस, लैम्बोर्गिनी वगैरह कैसे लेकर आते हैं भाई लोग? तो अगर आप लोगों को पता नहीं है तो इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ भाई GTA 5 में आप मॉड्स कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं, साथ ही साथ इंडियन व्हीकल्स वगैरह कैसे ला सकते हैं। तो उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो फटाफट से चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना है। तो गाइज अगर आपको इस GTA 5 में मॉड्स इंस्टॉल करना है तो आपको कुछ सॉफ्टवेयर लगने वाले हैं। तो सबसे पहले सॉफ्टवेयर लगने वाला है OpenIV, जिसकी कि मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी है। तो चलिए फटाफट से आप लोगों को दिखा देता हूँ मैं। तो मिनिमाइज करेंगे एंड अभी मैं वो ओपन कर लेता हूँ OpenIV नाम का सॉफ्टवेयर। तो ये जो सॉफ्टवेयर है गाइज ये आपको लगने वाला है भाई GTA 5 के लिए मॉड्स इंस्टॉल इंस्टॉल करने के लिए। तो जो ये सॉफ्टवेयर गाइज इसकी मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, तो सिंपली आपसे आपको डाउनलोड कर लेना है। तो मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा रखा है यहाँ पे। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मेरा ये फोल्डर ओपन हो चुका है, जहाँ पे जाके मैंने ये OpenIV install किया है। तो अगर आप लोग ये इंस्टॉल करते हैं तो आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करना है बेसिकली। तो ये सारे स्टेप्स वगैरह हैं। तो मैं अभी इंस्टॉल नहीं करूंगा, आपको सिंपली मैं अभी सॉफ्टवेयर ओपन करके दिखाता हूँ कि क्या कैसा इंटरफेस वगैरह आएगा। तो जब भी ये सॉफ्टवेयर सबसे पहले ओपन होगा, आप फर्स्ट टाइम ओपन करोगे तो आपको कुछ गेम की जो फाइल है आपकी मेन डायरेक्टरी, तो ऐसा कुछ इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे आपको GTA 5 की लोकेशन दे देनी है, जहाँ पे आपका GTA 5 install है वहाँ की लोकेशन आपको यहाँ पे दे देनी है। उसके बाद ये ऐसा ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, ये पूरा का पूरा आपका जो GTA 5 की मेन डायरेक्टरी है वो ओपन हो जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे है ना कुछ सॉफ्टवेयर्स भी इंस्टॉल करने को लिए कहा जाएगा ASI manager से। तो मैं यहाँ पे टूल्स में जाऊँगा एंड A S A S I manager में जाऊँगा। तो यहाँ पे आपको A S I loader, open I V A S I and open camera ये जो है यहाँ पे इंस्टॉल करने के लिए आ जाएगा। तो ये भी आपको इंस्टॉल कर लेना है सारी चीज़ें। उसके बाद आपका OpenIV जो है सक्सेसफुली इंस्टॉल करना है। तो ध्यान रखना है आप लोगों को जो GTA 5 की आपकी मेन लोकेशन है वो अच्छे से डा, डालना है प्रॉपर, तभी ये जो OpenIV जो है वो इंस्टॉल होगा अच्छे तरह से, प्रॉपर तरीके से। तो ये ओपन आई OpenIV जो सॉफ्टवेयर है बेसिकली ये एडिटर सॉफ्टवेयर है, इसमें बहुत सारी जितनी भी आपको एडिटिंग वगैरह मॉड वगैरह इंस्टॉल करने हैं आप OpenIV through कर सकते हो। तो यहाँ पे OpenIV तो इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे एडिट मोड को आपको जब भी आप कोई भी मॉड इंस्टॉलेशन चेंजेस वगैरह करोगे GTA 5 में तो यहाँ पे आपको सिंपली एडिट मोड में आना है एंड यहाँ पे एस कर लेना है। उसके बाद सबसे पहले तो आपको यहाँ पे मॉड्स फोल्डर बनाना है। अगर आप OpenIV install करते हैं तभी आपको बता वो वहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा कि मॉड्स फोल्डर आपको बनाना है या नहीं, तो वहाँ पे आपको यस कर देना है। अगर वो ऑप्शन नहीं आता है तो सिंपली यहाँ पे आपको न्यू फोल्डर करके यहाँ पे मॉड्स नाम का एक फोल्डर इंस्टॉल कर लेना है। साथ ही साथ यहाँ पे स्क्रिप्ट्स नाम का एक फोल्डर इंस्टॉल कर लेना है। तो ये हो चुकी है फर्स्ट स्टेप। तो ये फर्स्ट सॉफ्टवेयर लगने वाला है। उसके बाद लगने वाला है भाई साहब स्क्रिप्ट हुक वी। तो स्क्रिप्ट हुक ना वी नाम का एक सॉफ्टवेयर एक और एप्लीकेशन लगने वाला है। तो यहाँ पे ये साइट है, इसकी भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो यहाँ से सिंपली आपको ये डाउनलोड कर लेना है स्क्रिप्ट हुक वी। तो यहाँ से मैं ओपन कर लेता हूँ स्क्रिप्ट हुक वी एंड यहाँ पे फिर डाउनलोड के लिए ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको फटाफट से ये डाउनलोड की स्टेप नहीं दिखाता हूँ मैं, फटाफट से आपको डाउनलोड वगैरह कर लेना है। तो यहाँ से जैसे कि मेरा आ चुका है यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं ओपन इन फोल्डर कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मेरा स्क्रिप्ट हुक वी का ये आ चुका है। तो यहाँ पे सिंपली आपको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको ये सारे एसी फाइल आ जाएगा, ये फोल्डर आ जाएगा। उसके बाद आपको बिन फोल्डर में जाना है एंड ये तीनों जो फाइल है, तीनों की तीनों फाइल आपको कॉपी करनी है। एंड सिंपली आपका जो जी टी ए 5 का इंटरफेस है, जहाँ पे जी टी ए 5 का आपका इंस्टॉल है, वहाँ पे जाना है आप लोगों को। तो सिंपली यहाँ पे आपको कॉपी कर देना ये एंड जी टी ए 5 की मेन डायरेक्टरी में आपको सिंपली यहाँ पे मेन इसमें यहाँ पे पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो मैंने ऑलरेडी पेस्ट किया है, इसलिए मैं अभी पेस्ट नहीं करने वाला हूँ। तो ये स्क्रिप्ट हुक जो है आपको लेटेस्ट वाली ही चाहिए, तो इसलिए जो डिस्क्रिप्शन की साइट है यहाँ से ही आपको ये डाउनलोड करना चाहिए, क्योंकि यहाँ से फिर आप लोग आप लोगों का जो स्क्रिप्ट हुक भी है प्रॉपरली काम करेगा एंड गेम भी अच्छे से चलेगा। उसके बाद आपको एक और लगने वाला है script script hook V dot net, तो वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे बेसिकली एक साइट की लिंक दिया है मैंने G T A five mods dot com, यहाँ पे जी टी ए 5 की साइट्स है। यहाँ पे आपको यहाँ से आपको community script hook V dot net ये डाउनलोड कर लेना है। सिंपली ये भी डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पे ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ से अभी आपको स्क्रिप्ट हुक डॉट ये जिप फाइल मिलेगी यहाँ पे, तो यहाँ पे इसे डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद ये यहाँ पे भी हम एक्सट्रैक्ट वगैरह कर लेंगे। तो एक्सट्रैक्ट करने के बाद यहाँ पे भी सेम आपको वो फाइल्स जो मिलेगी यहाँ पे वो आपको सिंपली यहाँ पे पेस्ट कर देना है वी डॉट नेट। तो यहाँ पे स्क्रिप्ट डॉट वी नेट में जो फाइल्स आएगी, तो यहाँ पे आपको ये files A S I script hook, तो ये सारी फाइल्स आप लोग कर सकते हो। तो सारी फाइल्स आपको ये कॉपी कर देनी है एंड सिंपली जी टी ए 5 की मेन डायरेक्टरी में आपको पेस्ट कर देना, देना है। तो मैंने ऑलरेडी किया है। तो ये हो चुकी है दो, तीन स्टेप हो चुके हैं। सबसे पहले तो हमने क्या किया, ओपन आईवी नाम का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया, अच्छे से सारे जितने भी प्लगइन्स वगैरह है उन्हें इंस्टॉल किया। उसके बाद स्क्रिप्ट हुक स्क्रिप्ट हुक वी नाम का जो है ये है, तो वो एप्लीकेशन इंस्टॉल किया। उसके बाद script hook V dot net तो वो इंस्टॉल किया। तो अभी मेन आएंगे हम, जिससे कि हमारा जो मेन मॉड है वो इंस्टॉल होने वाला है। तो यहाँ पे आपको एक साइट की लिंक दिया है मैंने डिस्क्रिप्शन में and G T A five dot com G T A five mods यहाँ पे मैं आपको डाल के दिखाता हूँ गूगल से।
G T A five mods, ये मेन जी टी ए 5 की साइट है गाइज। यहाँ से आप लोग जितने भी मॉड्स वगैरह ये आप लोग ले सकते हो, इंस्टॉल कर सकते हो। तो यहाँ पे जी टी ए 5 की फाइल से यहाँ पे जाएंगे सीधा एंड यहाँ पे मेनू ट्रेनर नाम का ये करेंगे तो यहाँ पे मेनू पीसी नाम का ये आ, आ जाएगा यहाँ पे। तो ये है बेसिकली मेनू ट्रेनर। तो यहाँ पे आपको सिंपली क्या करना है, डाउनलोड नाम का एक ऑप्शन आएगा, यहाँ से डाउनलोड करना है। तो यहाँ से नीचे जाना है आपको एंड मेनू पीसी डाउनलोड का यहाँ पे आ जाएगा, तो जिप फाइल आ जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे ये है, यहाँ से आपको यहाँ पे जाना है and menu S P zip file जो है वो आपको सिंपली इंस्टॉल करनी है। यहाँ से मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। तो यहाँ पे ये हो चुका है हमारा डाउनलोड, या इसे भी हम एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं कर लेता हूँ एक्सट्रैक्ट फाइल्स, जो कि हो चुकी है हमारे एक्सट्रैक्ट फाइल्स। तो यहाँ पे जाएंगे हम एंड ये जो फाइल्स है गाइज, ये जो तीनों के तीनों चारों फाइल्स है ये आपको सिंपली कॉपी कर देनी है एंड सिंपली जाना है मेन डायरेक्टरी में आपको जी टी ए 5 के एंड यहाँ पे सिंपली पेस्ट कर देना है। बस आपका काम हो चुका है गाइज, आपके जी टी ए 5 में मॉड्स जो है इंस्टॉल हो चुका है। तो आपको अभी मैं जी टी ए 5 में जाके दिखाता हूँ कि किस तरह से आप लोग वर्क कर सकते हो, यूज़ कर सकते हो इस मॉड को। तो जैसे कि आपको जी टी ए 5 में, में आने के बाद आपको यहाँ पे एफ एट प्रेस करना है दो बार। एक बार भी किया तो भी कभी-कभी आ जाता है, लेकिन कभी-कभी नहीं आता, तो दो बार एफ एट प्रेस करना है। एंड जैसे कि देख सकते हो ये मेन्यू, मेन्यू का जो ट्रेनर है वो इंस्टॉल हो चुका है। तो इसमें से बहुत सारे, इसमें जो ये ट्रेनर है बेसिकली मॉड्स का, तो इसमें बहुत सारे ऑप्शन है व्हीकल के वगैरह। ये बहुत सारे आपको इनबिल्ट यहाँ पे व्हीकल्स मिलती है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो बहुत सारे व्हीकल्स वगैरह है। साथ ही साथ यहाँ पे आप लोग वेदर वगैरह भी चेंज कर सकते हो। तो अगर आपको चाहते हो कि आप मेनू ट्रेनर के बारे में डिटेल वीडियो चाहिए तो मैं आप लोगों के लिए बना दूंगा। तो उसके लिए आपको फटाफट से लाइक करना है, चैनल को शेयर सब्सक्राइब कर देना है। उसके बाद मैं आपको मेनू ट्रेनर के डिटेल्स वीडियो बताने वाला हूँ कि इसमें क्या क्या चेंजेस कर सकते हो, क्या क्या फंक्शंस वगैरह रहने, रहते हैं वहाँ पे। तो गाइज इस तरह से जी टी ए 5 में मॉड्स इंस्टॉल किए जाते हैं। तो गाइज I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो अगर आप लोग अभी जानना चाहते हो भाई मैं Indian vehicles, Indian cars, Scorpio, Thar, Fortuner वगैरह जी टी ए 5 में कैसे लाता हूँ, तो इस वीडियो का जो एम रखने वाले वन थाउजेंड लाइक्स का एम रखने वाले, अगर इस वीडियो को वन थाउजेंड लाइक्स आ जाते हैं तो मैं आप लोगों के लिए डेडिकेटेड वीडियो बनाने वाला हूँ एंड दिखाने वाला हूँ, उसमें सिखाने वाला हूँ कि किस तरह से आप लोग कोई भी इंडियन व्हीकल इंस्टॉल कर सकते हो अपने जी टी ए 5 में एंड स्टोरी लाइन बना के अपना गेम इंप्रूव कर सकते हो, स्टोरी लाइन इंप्रूव कर सकते हो। तो इसलिए फटाफट से आपको इस वीडियो को वन थाउजेंड लाइक का एम जो है कंप्लीट कर देना है। तो चलिए I hope आपको ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन वीडियो अच्छा लगा होगा। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी नीचे कमेंट में बताना मत भूलिए। बहुत सारे लोग चैनल को आते हैं, वीडियो देखते हैं, लेकिन लाइक एंड कमेंट नहीं करते हो, तो फटाफट से लाइक एंड कमेंट करते जाओ हर एक वीडियो पे। साथ ही साथ अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाले दिनों में जी टी ए 5 के बारे में बहुत सारी जो ऐसी हिडन चीज़ें है जो कि आपको ज़्यादा पता नहीं होगी या कोई बताएगा नहीं, वो मैं बताने वाला हूँ मॉड्स के बारे में एंड बहुत सारे ऐसी इन्फॉर्मेशन है जी टी ए 5 के बारे में, तो वो आप लोगों के इस चैनल पर पता चलने वाली है। तो चलिए फिर मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have good day, bye bye, take care.